हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। middle east crisis जितना डीप है उतना ही इंटरेस्टिंग है और उतना ही दर्दनाक है। खास करके हम भारतीयों को middle east crisis के बारे में कुछ एक एलिमेंट्री आइडिया तो होना ही चाहिए। उसमें भी खास करके जो स्टूडेंट तबका है उनको ये मालूम होना ही चाहिए कि आखिर में मिडिल ईस्ट में क्या हो रहा है और किस तरीके से यूरोपियन कंट्रीज प्लस यूएसए और बहुत हद तक इसराइल, ये लोग मिलकर दुनिया में एक नैरेटिव चलाते हैं, एक एजेंडा चलाते हैं और कोशिश करते हैं कि दुनिया का जो पावर सेंटर रहे वो इन्हीं के आसपास से होके गुजरे या ये लोग ही उस पावर सेंटर का हेड रहे। अगली बार जब यूएस हमारे बारे में तारीफ करेगा तो हम थोड़े से कॉशियस हो जाएं और समझे कि कहीं यूएसए का तारीफ करना भारत के बारे में खतरनाक तो नहीं हो सकता है। कहीं पे भी वॉर होता है तो वहां पे जो सबसे अधिक सफरिंग होता है वो वहां के कॉमन सिविलियंस का होता है। जिस तरीके से इसराइल गाजा में रैंडम तरीके से बॉम्बिंग कर रहा है, कहने की जरूरत नहीं है कि वहां के जो कॉमन सिविलियंस हैं सबसे अधिक वही लोग सफर कर रहे हैं। इसी बीच इसराइल के Defense Forces का एक यूनिट है जिसका नाम है नेत्जा यहूदा। इसके बारे में ये कहा जा रहा है कि यूएस इसके ऊपर Sanctions लगाएगा, अब तक लगाया नहीं है। जिसके रिप्लाई में Benjamin Netanyahu काफी गुस्से में हो जाते हैं और यूएस के इस स्टेटमेंट को काफी डिस्करेज भी करते हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे कि किस तरीके से यूएसए एक तरफ से वॉर को सपोर्ट कर रहा है, दूसरी तरफ से ये दिखा रहा है कि वो दुनिया का human rights का प्रोटेक्टर है। साथ में हम ये भी जानेंगे कि आखिर में नेत्जा यहूदा यूनिट क्या है। इस वीडियो में आगे बढ़ूं इससे पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। ये आज का ही आर्टिकल है जहां पे हम देख सकते हैं कि यूएस 95 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का फॉरेन एड या मिलिट्री असिस्टेंस का जो प्रपोजल था उसे वो पास कर दिया। ऑलमोस्ट 61 बिलियन डॉलर वो प्रोवाइड करने वाला है Ukraine को, ऑलमोस्ट 26.5 प्रोवाइड करने वाला है इसराइल को और ऑलमोस्ट 8.1 प्रोवाइड करने वाला है ताइवान को। अब कहने का मतलब है कि इस चीज को थोड़ा सा आप न्यूट्रल पर्सपेक्टिव से देखिए और सोचिए, यूएस को ऐसा क्यों लगता है कि उसे Ukraine को सपोर्ट करना जायज है। अगर यही बात एज एन रशियन अगर आप ये पूछेंगे कि आपको ये हक किसने दिया था कि आप इराक पे अटैक कर दें या आप लीबिया पे अटैक कर दें और मिडिल ईस्ट का जो सिचुएशन है उसको और भी खराब कर दें, तो इनके पास पॉसिबल वैसा कोई खास जवाब रहेगा नहीं। वहीं दूसरी तरफ इतना बड़ा जो अमाउंट खर्च होने वाला है ये कहीं ना कहीं जो हमारा एनवायरनमेंट है उसको भी डेफिनेटली डैमेज करेगा। अगर कहीं पे भी वॉर होता है तो इसमें कहीं से कोई दो राय नहीं है कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर होता है वो टूटता है, वो बिखरता है। उसके बाद जो एक्सप्लोजन होते हैं उसके कारण जो अलग-अलग टाइप के गैसेस हमारे एटमॉस्फेयर में फैलते हैं तो उसका भी एक अपना नेगेटिव इम्पैक्ट होता है। और उसके बाद इसमें कहीं से कोई दो राय नहीं है कि 7 अक्टूबर को जो हमास ने किया था वो गलत किया था, लेकिन बदले में लगभग 35,000 लोगों को आप मार देंगे सेल्फ डिफेंस के नाम पे, इसको आप किस तरीके से जस्टिफाई करेंगे। और ताइवान और चाइना के बीच में रिलेशन खराब है, जहां पे चाइना ये क्लेम करता है कि ताइवान उसका ही हिस्सा है और ताइवान कहता है कि वो एक इंडिपेंडेंट सेपरेट नेशन है। तो यहाँ पे यूएसए सपोर्ट करता है ताइवान को और कहता है कि चाइनीज एग्रेशन को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। वहीं अगर आप देखेंगे तो दुनिया के 80 देशों में यूएस का 800 से भी अधिक छोटे बड़े मिलिट्री बेसेस हैं। तो अगर चाइना क्लेम करता है ताइवान को और इसको इस तरीके से बताया जाता है कि ये चाइनीज एग्रेशन है, तो यूएस के जो अलग अलग मिलिट्री बेसेस है दुनिया भर में, उसको यूएस किस तरीके से जस्टिफाई करेगा। तो एज एन इंडियन हमारे लिए काफी महत्वपूर्ण होता है कि हम चीजों को पॉसिबली हर एंगल से देखें। यहाँ मेरा कहने का ये मतलब नहीं है कि यूएस खराब है और चाइना बहुत अच्छा है या चाइना बहुत खराब है, यूएस जो कह रहा वो अच्छा है। अलग अलग पर्सपेक्टिव है, अलग अलग एंगल है और सभी एंगल को अगर आप एक्सप्लोर करेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि जितने जो भी सुपर पावर देश हैं ये सिर्फ और सिर्फ अपने एजेंडा के लिए ही लड़ रहे हैं और कहीं ना कहीं ये पूरे दुनिया को एक ग्लोबल क्राइसिस में डाल रहे हैं। आफ्टर सेकेंड वर्ल्ड वॉर अगर कोई एक ऑर्गेनाइजेशन जो सबसे बड़ा फेल है वो है यूनाइटेड नेशंस और इसके जो सारे अलग अलग डिविजन्स या इसके जो डिपार्टमेंट्स हैं। अब मैं ये भी नहीं कह रहा हूं कि ये कंप्लीट तरीके से फेल है, लेकिन जिस तरीके से यूरोपियन कंट्रीज और यूएस और बहुत हद तक इसराइल के सामने ये घुटने टेक के खड़ा हो जाता है, तो हम कह सकते हैं कि ये ऑर्गेनाइजेशन सिर्फ और सिर्फ जो कमजोर देश है उनके ऊपर ही अपने मोनोपोली या उनके ऊपर ही अपने शासन को दिखाते हैं। 300 से भी अधिक बॉडीज यानी कि डेड बॉडीज को बरामद किया गया है गजा में, जहां पे उनके बॉडी पे कपड़े नहीं थे, उनके हाथ बंधे हुए थे। कहने का मतलब है कि उनको एक्सट्रीम अमाउंट तक टॉर्चर किया गया था। अब यहाँ पे हम इंडियंस को ये लगता है कि इसराइल हमारा बेस्ट फ्रेंड है तो इसराइल जो भी कर रहा है उसे हम जस्टिफाई कर दें। एक बात का ध्यान रखिएगा कि इसराइल का जो number one bilateral trading partner है वो है यूएसए, दूसरा है चाइना। तो चाइना और इसराइल के बीच में जो ट्रेड होता है वो हमसे ज्यादा वो हमसे ज्यादा होता है। तो कहने का मतलब है कि रिलेशंस तभी अच्छे होते हैं जब दोनों देशों के बीच में व्यापार होता है, जब डिपेंडेंसी ऑलमोस्ट बराबर का रहे। और ये सारे चीज अगर आप इसराइल और भारत में देखेंगे तो वो मिसिंग है। नो डाउट कि इसराइल हमें डिफेंस सिस्टम या टेक्नोलॉजीज देता है, लेकिन एक बात का आप और ध्यान रखें कि हम दूसरे देशों से टेक्नोलॉजी लेके अगर हम बहुत खुश होते हैं तो कहीं ना कहीं ये हमारे एबिलिटी को रोकता है। 20 तारीख को एक रिपोर्ट छपता है जहां पे पॉसिबली ये कहा जाता है कि यूएस Israel Defense Forces के एक यूनिट जिसका नाम नेत्जा यहूदा है, इसके ऊपर सैंक्शंस लगाने वाले हैं। सो नॉर्मली क्या होता है कि सभी रिलीजन में कुछ एक सेक्शन ऐसे होते हैं जो काफी ज्यादा अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स होते हैं, काफी ज्यादा एक्सट्रीम होते हैं, या कह ले कि वो कुछ अधिक रिलीजन के करीब होते हैं। तो उसी में से एक मिलिट्री यूनिट है इसराइल में जिसका नाम है नेत्जा यहूदा। सो इसराइल में अगर आप मेल हैं तो ये कंपलसरी है आपके लिए कि आप इसराइल में मिलिट्री सर्विस को देंगे, कुछ एक्सेप्शंस के साथ। अगर कोई ऐसा मेडिकल कंडीशन रहा तो उस केस में आपको एक्सेप्शंस मिल सकता है। तो उसी अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स ज्यूइश जिस मिलिट्री में रिप्रेजेंट करते हैं या जिस यूनिट में वो रिप्रेजेंट करते हैं, उस यूनिट का नाम है नेत्जा यहूदा। अब इस यूनिट के ऊपर मल्टीपल ऐसे केसेस हैं या रिपोर्ट्स हैं जहां पे ये कहा गया है कि एक्सट्रीम लेवल तक लोगों के साथ टॉर्चर करते हैं, खास करके पैलेस्टीनियंस के साथ में। तो क्योंकि रिपोर्ट्स काफी सारे आ गए तो कहीं ना कहीं यूएस गवर्नमेंट को ये दिखाना है कि यूएस गवर्नमेंट ह्यूमन राइट्स का प्रोटेक्टर है, तो इसलिए वो Israel Defense Forces के इस यूनिट पे वो सैंक्शंस लगाना चाहता है। जब हम ये कहते हैं कि वो सैंक्शंस लगाना चाहता है यूएस, तो इसका क्या मतलब होता है? तो किसी भी तरीके का यूएसए नेत्जा यहूदा को मिलिट्री असिस्टेंस या किसी भी टाइप का training वो नहीं देगा। अब तक I am sure कि हम सभी भारतीयों को ये तो मालूम पड़ चुका है कि यूएसए बढ़ चढ़कर मिलिट्री असिस्टेंस, फाइनेंशियल असिस्टेंस या इंटेलिजेंस हेल्प करता आया है इसराइल को। इसी बीच एंथनी ब्लिंकन, उनका भी कुछ ऐसा ही कहना था कि नेत्जा यहूदा के ऊपर सैंक्शंस लगाए जाएंगे, जिसके रिप्लाई में Benjamin Netanyahu 21 अप्रैल को एक पोस्ट करते हैं जहां पे वो काफी खफा होते हैं और कहते हैं कि जिस तरीके से Israel Defense Forces के ऊपर सैंक्शंस लगाने की बात की जा रही है, ये कहीं ना कहीं Defense Forces का जो मोराल है उसको खराब करेगा। क्योंकि ये रिपोर्ट 20 और 21 अप्रैल के आसपास का है जहां पे यूएस सैंक्शंस लगाने की बातें कर रहा था, और ये आज का रिपोर्ट है जहां पे यूएस अप्रूव कर दिया है 95 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का assistance Israel, Ukraine और ताइवान के लिए। तो इसका मतलब हम समझ सकते हैं कि बहुत हद तक जो सैंक्शंस लगाने की बात की जा रही थी वो बस मीडिया में न्यूज बनाने के लिए की जा रही थी और बस बताने के लिए कही जा रही थी कि यूएस काफी कंसर्न्ड है। थोड़ा सा अगर हम और जानना चाहें नेत्जा यहूदा के बारे में, तो इस डिवीजन को 1999 में बनाया गया था और इसराइल में जो अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स ज्यूइश हैं इनका सरकार से बिल्कुल भी नहीं बनता है और ये लोग अपने सर्विसेज को मिलिट्री में देना नहीं चाहते हैं। इस यूनिट में सिर्फ और सिर्फ अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स ज्यूइश ही आते हैं, जहां पे इनको परमिशन दिया गया है कि वो अपने हिसाब से रिलीजियस स्टडी या प्रेयर वगैरह कर सकें। और इस यूनिट में सिर्फ और सिर्फ जितने भी जो मेंबर्स हैं वो सारे के सारे मेल मेंबर हैं। वहीं अगर हम बात करें तो फरवरी 2022 में इसराइल का ही एक मीडिया ऑर्गेनाइजेशन जिसका नाम हैरेट्स है, माफी चाहूंगा अगर मैं इस नाम को रॉन्ग प्रोनाउंस कर रहा हूं, तो उनके द्वारा ही एक रिपोर्ट छपा था जहां पे यह बताया गया था कि नेत्जा यहूदा battalion या यूनिट इनके बढ़ चढ़कर पार्टिसिपेशन है ह्यूमन राइट्स वायलेशंस में। तो कहने का मतलब है कि नेत्जा यहूदा के ऊपर पहले भी बहुत बार ह्यूमन राइट वायलेशंस के एलिगेशंस या कह लें मल्टीपल रिपोर्ट्स छपे हैं और इसके बाद कहीं ना कहीं जो कॉमन या लोकल सिविलियंस है इसराइल के, वो भी इनके बिहेवियर से ज्यादा खुश नहीं है। तो अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो हमें एक चीज तो समझ में आता है कि अगर यूएसए या वेस्टर्न कंट्रीज या इसराइल अगर ह्यूमन राइट वायलेशन करता है तो वो यूरोपियन कंट्रीज को दिखाई नहीं पड़ता है। वहीं पे अगर किसी और देश में जिनके रिलेशन इनके साथ अच्छे ना हो, अगर वहां पे कुछ होता है तो वो इन लोगों को दिख जाता है। और एज एन इंडियन हमारे लिए बेहद जरूरी है कि हम एक्ट ऑफ बैलेंस को मेंटेन करें जब तक हम कर सकते हैं तब तक। और उसके बाद एक जो चीज हमें करना चाहिए वो ये है कि डिफेंस पे जितना ज्यादा हम खुद पे डिपेंडेंट रहें वो ज्यादा अच्छा है। और इसके अलावा बहुत सारे छोटे बड़े पॉइंट्स हैं जिसको कि एक ही वीडियो में इंक्लूड कर पाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.